मेरा काम बस यही रहा कि नीरज एक चाय ले आओ, नीरज कॉफ़ी ले आओ। मेरी मदर ने बोला कि बेटा ये बेवकूफ़ी के ख्वाब छोड़ दो, नंबर तुम्हारे आते नहीं है, ये बैग उठा के घूम रहे हो, कोतवाली जा रहे हो, फैमिली का नाम खराब कर रहे हो। शादी हो चुकी थी, एक छोटा बच्चा था, मदर थी, पैसे नहीं थे, नौकरी नहीं थी। मेरा मंत्रा जो रहा है, जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, सो, मैं चाहता हूं कि आप एक ऐसे इंसान के बारे में सोचें जो एक बहुत बड़ी, बहुत अच्छी कंपनी का CEO है या कंपनी का ओनर है, कंपनी चलाता है, जिसके हर एक्शन से कई लोगों के करियर बनते या बिगड़ते हैं, जो हजारों करोड़ों रुपए का business चला सकता है। ऐसा इंसान बनने के लिए क्या स्किल, क्या क्वालिटी, क्या मंत्रा चाहिए किसी के? मैं चाहता हूं कि आप एक मिनट के लिए पॉज करें और अपना जवाब कमेंट सेक्शन में टाइप करें। आप सोच रहे होंगे ये कौन है जो हमसे ये सवाल पूछ रहा है। मैं हूं नीरज खन्ना, मैं एक entrepreneur हूं, कुछ Companies चलाता हूं, एक Investor हूं, कुछ Companies में इन्वेस्ट किया हुआ है। अपने करियर में मैंने कई Companies बनाई हैं, बेची हैं, Merge करी हैं, कई Companies में CEO रहा हूं, CEO रहा हूं, काफ़ी बड़ी पोस्ट के ऊपर मैंने काम किया है। आज मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि वो क्या स्किल है, वो क्या ट्रेट है, वो क्या मंत्रा है जो हर किसी में है। आप चाहें तो आप भी यूज कर सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन आंसर मुझे मिलता है इस सवाल का वो है इंटेलिजेंस। हमको इंटेलिजेंट होना चाहिए। वो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, हमारे पास बड़ी डिग्री होनी चाहिए। हम आईआईटी नहीं गए, हम आईआईएम नहीं गए, हम हार्वर्ड नहीं गए, हम बाहर नहीं पढ़े, तो हम ये काम नहीं कर सकते हैं। और मैं आपको ये दिखाऊंगा अपनी अपनी स्टोरी से कि मेरे पास ये कुछ नहीं था, तो फिर मैंने कैसे किया। मैं दिल्ली में पैदा हुआ, करोल बाग में रहा, एक दो कमरे के फ्लैट में। मेरे माता पिता दोनों सर्विस क्लास, बहुत ही मिडिल क्लास लोग थे। मेरी मदर स्कूल में टीचर थी, आ, मेरे फादर इंडियन एयरलाइंस में काम करते थे, जो अब एयर इंडिया है। आ, मैं मोस्टली उसी स्कूल में गया जहाँ मेरी मदर टीचर थी, क्योंकि फ़ीस माफ़ थी, तो स्कूलिंग सब फ्री रही। आ, पर स्कूल में बड़े होते हुए मेरे को हमेशा ये लगता था कि मुझे एक बड़ा आदमी बनना है। कैसे बनना है नहीं मालूम था, क्योंकि मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा नहीं था।
तो मुझे लगता था कि अगर मैं पढ़ाई में अच्छा नहीं हूँ तो मैं कैसे करूँगा? और माँ बाप कहते थे अगर तुम पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो बड़े होके खीरे बेचोगे, तो उससे बड़ा टेंशन होता था। अम, तो मेरे फादर इंडियन एयरलाइंस में काम करते थे, अच्छी पोजीशन पे काम करते थे, उनको एक गाड़ी लेने आती थी, उसमें एक ड्राइवर था। उस ड्राइवर को मैं देख के सोचता था कि ये काम तो मैं कर लूँगा, अगर मैं बड़ा होके ड्राइविंग स्कूल ज्वाइन कर लूँगा तो ड्राइविंग तो सीख लूँगा और मैं भी कहीं ड्राइवर बन जाऊँगा, तो और कुछ नहीं होगा तो खीरे तो नहीं बेचूँगा। और इस सब के बीच में पढ़ाई में अच्छा नहीं था, पर अंग्रेजी में अच्छा था मैं, और मुझे लगता था कि मैं जर्नलिस्ट बन जाऊँ। तो मैं टीवी में जो न्यूज़ रीडर्स होते थे उनको बहुत ध्यान से सुनता था, इंग्लिश के भी हिंदी के भी, कि मैं किसी तरह जर्नलिस्ट बन जाऊँ, इसके पीछे क्या होता है। और नौवीं तक आकर, नाइन्थ क्लास तक आकर मैंने न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स, टीवी में अप्लाई करना शुरू कर दिया। और दसवीं में मेरे को दिल्ली में एक कंपनी थी इंडिया टुडे, आज भी चलती है, मैगजीन चलाती है, कनॉट प्लेस में था उनका ऑफिस, एफ ब्लॉक में। वहाँ पर मेरे को ट्रेनिंग की नौकरी मिल गई और मुझे लगा लाइफ बन गई, अब तो मैं जर्नलिस्ट बना ही बना। तो जर्नलिज्म के लिए मैंने ट्रेनिंग शुरू कर दी, इंडिया टुडे के ऑफिस जाता था। एक हफ्ता, दो हफ्ता, छः हफ्ता, दस हफ्ता, मेरा काम बस यही रहा कि नीरज एक चाय ले आओ, नीरज कॉफ़ी ले आओ, नीरज मैं खाना नहीं लाया, नीचे से एक सैंडविच ले आओ, नीरज आज एक मीटिंग है तो मीटिंग रूम को रेडी कर दो। तो मैं जाके मीटिंग रूम साफ करता था, पानी के ग्लास लगाता था। मुझे लगता था अच्छी तरह करूंगा तो ये लोग मुझे रिकग्नाइज करेंगे और मुझे भी जर्नलिस्ट बना देंगे। तो फिर मेरे एक बॉस थे, वो बहुत सीनियर फोटोग्राफर थे, उनको एक दिन मैंने बोला कि सर आठ हफ्ते हो गए, दस हफ्ते हो गए, मैं टेबल साफ करता ही जा रहा हूँ, तो मैं जर्नलिस्ट कब बनूंगा? उन्होंने बोला बेटा ऐसा है, आज बंगला साहिब गुरुद्वारे के बाहर एक रैली है, तो वहाँ मेरे को फ़ोटो खींचनी है, तुम भी आ जाओ। मुझे लगा लाइफ बन गई अब। तो उनका एक बड़ा सा बैग था कैमरा का, मैंने वो कैमरा का बैग उठाया, वो आगे आगे मैं पीछे पीछे। रैली हुई, रैली में कुछ लड़ाई सी हो गई वहाँ पर, पुलिस आ गई, लाठीचार्ज हो गया। तो मेरे को, उनको और बहुत सारे और लोगों को अरेस्ट करके कोतवाली ले गए। तो उस दिन रात के दस बज गए, हम कोतवाली में थे, इंडिया टुडे से लोग आए, उन्होंने साइन वाइन किया, हमारे को वापस ऑफिस ले गए। ऑफिस पहुंचे, सामने पेरेंट्स बैठे थे और खूब डांट पड़ी, घर ले गए, घर जाके पिटाई हुई। मेरी मदर ने बोला कि बेटा ये बेवकूफ़ी के ख्वाब छोड़ दो, तुमने जर्नलिस्ट वर्नलिस्ट नहीं बनना, बनना है तो बाद में बनना है, अभी पढ़ाई पे फोकस करो, नंबर तुम्हारे आते नहीं है, ये बैग उठा के घूम रहे हो, कोतवाली जा रहे हो, फैमिली का नाम खराब कर रहे हो।
अब पढ़ाई मेरे से होती नहीं थी, पर फिर भी घर में मार पड़ती है तो आप करते हो। तो खैर इंडिया टुडे चलता रहा, साथ में मैं पढ़ाई करता रहा। उसके बाद जेल वेल नहीं हुई, बारहवीं तक लाइफ चल गई। अब बारहवीं में मुझे ये समझ में आ गया कि जर्नलिज्म जो है, गर्मी, धूप, पसीना, मार भी पड़ेगी, पुलिस भी पकड़ेगी, वो ज़माने अलग थे, आजकल वाले फैंसी जर्नलिस्ट नहीं थे। तो उसी टाइम पर हमारे स्कूल के कुछ बच्चों ने होटल मैनेजमेंट का फॉर्म भरा। उन्होंने बोला ये बड़ी बढ़िया चीज़ है, ये कर लो, इसके बाद तुम ये जो बड़े बड़े फाइव स्टार होटल हैं इसमें मैनेजर बन जाओगे। तो मुझे लगा ये तो बढ़िया चीज़ है, मैं भी कर देता हूँ। तो मैंने जर्नलिज्म छोड़ के और होटल मैनेजमेंट शुरू किया। उसके बाद ताज में नौकरी मिली, और जब मैं होटल मैनेजमेंट कर रहा था उस टाइम समझ में आया कि कोर्स करना तो आसान है, नौकरी नहीं मिलेगी आसानी से। तो जब ताज में नौकरी मिली तो लगा बॉस लाइफ बन गई। तो ताज ज्वाइन किया और ज्वाइन करने के थोड़े ही देर बाद मेरे फादर की डेथ हो गई। मेरे फादर मेरे बहुत ही क्लोज थे। हम एक मिडिल क्लास फैमिली से आए थे, मदर और फादर दोनों कमाते थे। मेरे फादर की जब डेथ हुई तो एक बहुत ही बड़ा धक्का था मेरे लिए। मुझे लगा कि ज़िंदगी ख़त्म हो गई। एक जो मेरे पीछे मेरे फादर खड़े थे वो अब नहीं है। एक एक बहुत ही अकेलापन सा महसूस हुआ। पर दूसरी तरह से मेरे को लगा कि अब इससे बड़ा क्या हो सकता है। तो डर निकल गया, मैं बिल्कुल फियरलेस हो गया। मुझे लगा कि अब इससे बड़ा कुछ गलत नहीं हो सकता मेरी ज़िंदगी में। तो ताज में मैं उस टाइम चलता जा रहा था और आ, नौकरी कर रहा था, अंदर से लग रहा था मैं कैसे बड़ा आदमी बनूंगा। तो मैंने बोला चलो कंपनी खोलते हैं। तो मैंने और मेरे एक मित्र ने जो मेरे साथ कॉलेज में थे, हमने साथ में कंपनी शुरू करी, ट्रैवल एंड टूरिज्म की कंपनी, बिकॉज हमें लगा हम तो होटल में हमें सब मालूम है। पर बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी की बात थी। हम लोग 22 साल के थे, हमें नहीं मालूम था कंपनी कैसे चलाते हैं, हमें नहीं मालूम था पैसा कैसे मैनेज करते हैं, हमारे पीछे कोई बड़ा इन्वेस्टर नहीं था, घर में पैसे नहीं थे, आ, हमें नहीं मालूम था क्लाइंट कैसे लाते हैं। तो जैसा कि आप लोग समझ सकते हैं, लॉस हुए, कई बार प्रॉफिट हुआ, कई बार लॉस हुआ, ओवरऑल ज़बरदस्त लॉस हुआ, कंपनी बंद करनी पड़ गई। आ, लेकिन वो एक्सपीरियंस ज़िंदगी में रहा मेरे साथ। जब शुरू की थी तो लगा था लाइफ बन गई, जब लॉसेस हुए तो थप्पड़ पड़ा, बंद करी, वापस नौकरी में आ गए, दोबारा से नौकरियां ढूंढी और नौकरियां शुरू कर दी।
उसी टाइम पर इंडिया में एविएशन इंडस्ट्री आ रही थी, तो पहले सिर्फ इंडियन एयरलाइंस, एयर इंडिया थी, फिर प्राइवेटाइज हुआ, तो बहुत सारी प्राइवेट एयरलाइंस आई, दमानिया, ईस्ट वेस्ट, मोदी लुफ्त, जेट एयर, बहुत सारी Companies आई। तो मोदी लुफ्त में मेरे को नौकरी मिल गई। इंडिया का कस्टमर सर्विस हेड बना दिया उन्होंने, इंडिया का कस्टमर सर्विस हेड। और मैं बहुत यंग था, मुझे क्या लगा, दोबारा लगा, लाइफ बन गई। um, और इंडिया का कस्टमर सर्विस हेड, इतने सारे लोग मेरे को रिपोर्ट कर रहे हैं, फ्री एयर ट्रैवल, बहुत मज़ा आया। लेकिन थोड़ा आगे जाइए थप्पड़ पड़ता है। थोड़ा आगे गया, जॉइंट वेंचर था मिस्टर मोदी के ग्रुप और लुफ्थांसा के बीच में, जॉइंट वेंचर टूट गया। आ, कुछ तीन चार महीने हाफ सैलरी मिली, उसके तीन चार महीने बाद तक सैलरी नहीं मिली, उसके बाद नौकरी नहीं थी, तो हम सब ने नौकरी ढूंढनी शुरू कर दी। अम, शादी हो चुकी थी, एक छोटा बच्चा था, मदर थी, पैसे नहीं थे, नौकरी नहीं थी। तो आप देख सकते हैं कई बार एक एक्सट्रीम लो आया, बहुत ही बुरा टाइम आया, लेकिन फिर ऊपर आया। उसके बाद मैंने एक दो Companies में काम किया, इंडियन Companies में, इंडियन Companies थी, और मेरे को बड़ा ब्रेक मिला एक अमेरिकन Companies. तो जी कैपिटल ने मेरे को जॉब ऑफर करी, मैं बहुत एक्साइटेड हो गया, मुझे लगा लाइफ बन गई। जी कैपिटल इंडिया में आउटसोर्सिंग करना चाहता था, तो उन्होंने बोला भाई तुम कस्टमर सर्विस चलाते हो, कॉल सेंटर्स चलाए हैं, तो इंडिया में यूएस और यूके के लिए हमको कॉल सेंटर्स चलाने हैं, चला लोगे? मैं बोला हाँ जी चला लेंगे, बिल्कुल चला लेंगे। कुछ हवा नहीं थी कैसे चलाएंगे, लेकिन नौकरी चाहिए थी, ले ली, अमेरिकन Company में घुस गए। um, लोग हायर किए और um, शुरू किया उनका ट्रेनिंग। लोगों को हमको रात को काम कराना था, तो मालूम नहीं था कैसे कराना है, लेकिन सौ लोगों को हमने रात में शिफ्ट में डाल दिया। और करीब ग्यारह बजे सिक्योरिटी गार्ड ने आकर बोला कि बाहर में कुछ दो सौ लोग खड़े हैं, बोल रहे हैं हमारे बच्चे अंदर काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो बाहर बहुत हंगामा हो रहा है। तो मैं बाहर गया, उन लोगों से पूछा मैंने कि भाई क्या प्रॉब्लम है, तो उन्होंने बोला हमारे बच्चे अंदर नौकरी पे आए हुए हैं और आधी रात को आप क्या करा रहे हैं उनसे। तो इतना फ़र्क है कि आज की डेट में कई इंडस्ट्रीज़ हैं, कई Companies हैं जो नाइट शिफ्ट में काम करती हैं, उस टाइम पे ऐसा कुछ नहीं था। तो फिर उनको मैंने समझाया कि भाई अंदर में काम चल रहा है, उनको दिखाया अंदर सब डिसेंट काम है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है।
दूसरा प्रॉब्लम आई कि इन लोगों ने बोला, और ये बहुत ही बेसिक प्रॉब्लम्स हैं, आपको बता रहा हूँ कि कितनी बेसिक प्रॉब्लम्स को मैंने जूझा और या हमारी इंडस्ट्री ने जूझा। इन लोगों ने बोला ग्यारह बजे भूख लग रही है, खाना मंगाइए। अब खाना कहाँ से मंगाए? तो फिर ढूंढा, खाना कहीं से मंगाया। सुबह तीन चार बजे इन्हीं लोगों ने बोला कि हमें घर जाना है, अब घर कैसे जाएं? कोई ट्रांसपोर्ट ऑर्गेनाइज नहीं थी। तो हम में से कुछ लोग जिनके पास गाड़ियाँ थीं छोटी छोटी, हमने लोगों को बिठाया गाड़ियों में, घर छोड़ कर आए। तो धीरे धीरे ट्रांसपोर्ट ऑर्गेनाइज करी, केटरर्स ऑर्गेनाइज किए खाने के लिए, पेरेंट्स को इन्फॉर्म करना शुरू किया कि आपके बच्चे यहाँ क्या कर रहे हैं। कंपनी में फैमिली डे शुरू किया जहाँ एम्प्लॉयज़ अपने पेरेंट्स को ला सकते हैं, फैमिलीज़ को ला सकते हैं। और लोगों को ये कन्विंस करना मुश्किल होता था कि आप ऐसी कंपनी में आकर काम कीजिए। लेकिन मुझे ये समझ में आ गया था कि मैं एक इंडस्ट्री बना रहा हूं। तो मैं अपने बॉसेस को, अपनी टीम को, सबको ये समझाता था कि हम एक इंडस्ट्री बना रहे हैं, डोंट गिव अप. ये बहुत ही मुश्किल जर्नी है, पर अगर आप इसमें टिके रहोगे तो आप बहुत अच्छा करोगे अपने करियर में, ऊपर तक जाओगे। लेकिन मुश्किल था वो। जी में मेरे को आ, मौका मिला यूएस जाने का और काफ़ी देर यूएस में रहा मैं। अमेरिका से वापस आया। आ, इंडिया में जब हमारे को गवर्नमेंट से अप्रूवल चाहिए होते थे तो गवर्नमेंट कहती थी कि हमें तो लगता है कि आप एक बड़ा सा एसटीडी बूथ खोल रहे हैं, आप इतना सारा टेलीकॉम लिंक्स, इंटरनेशनल टेलीकॉम क्यों अपने ऑफिस में चाहते हैं, आप एसटीडी बूथ खोलेंगे। तो हर एरिया में काफ़ी मुश्किल हुई, लेकिन छोड़ा नहीं, लगा रहा मैं। जी सक्सेसफुल हुई, मैं सक्सेसफुल हुआ, बहुत डिमांड हो गई, पॉपुलैरिटी हो गई, फेम मिली, इज्जत मिली। तो दो चीज़ें हुई, एक मेरा एम्बिशन और बढ़ गया, दूसरा मैंने सोचना शुरू किया कि क्या किया मैंने अलग, क्यों मुझे ये सब मिला। और तब मैंने ये रियलाइज किया कि मेरा मंत्रा जो रहा है, जो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, वो है थिंक लेस डू मोर. सोचो कम, काम ज्यादा करो। मेरी जिंदगी में जो मैंने आपको इंसिडेंट्स बताए, अपने अपब्रिंगिंग के बारे में बताया, अपनी कंपनीज के बारे में बताया, जो मुझे बार बार लगा लाइफ बन गई, फिर थप्पड़ पड़ा, फिर उठा, फिर भागा, मंत्रा एक ही रहा, थिंक लेस डू मोर.
सोचो कम, काम ज़्यादा। तो उस मंत्रा को लेकर मैं चलता रहा और आज तक मंत्रा वही है, वो मंत्रा मैंने चेंज नहीं किया है। आखिरकार मैंने डिसाइड किया कि मैं छोड़कर एक और कंपनी में जाऊंगा। मैं जी में बहुत पावरफुल हो गया, पावर थी, फेम था, लोग जानते थे मुझे, कंट्रोल था, लेकिन मुझे और भी कंट्रोल चाहिए था। मैंने आ, सोचा एक ऐसी कंपनी जो बिल्कुल आ, शुरू होना चाहती है और मैं उसको एक शेप दे सकता हूँ, एक आ, एक ऊंचाई तक ले जा सकता हूँ, वैसी कंपनी मुझे चाहिए। तो एक बहुत बड़ी कंपनी है आज की डेट में, एम्फेसिस, जो उस टाइम बिल्कुल शुरुआत में थी और उसके जो फाउंडर्स थे उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और मुझे लगा उनका बैकग्राउंड अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, तो थोड़ा थोड़ा सोचा मैंने, मैं नहीं कह रहा बिल्कुल मत सोचो, पर कम सोचो, तो थोड़ा सोचा, ठीक कंपनी चूज़ करी और उसमें चला गया और उस कंपनी में बहुत मेहनत करी। कई कई दिन कभी कभी घर नहीं आता था, पूरी रात काम करता था, दिन में काम करता था, क्योंकि कुछ नहीं था हमारे पास, ऑफिस नहीं था, लोग नहीं थे, कंपनी का नाम भी नहीं था शुरू में, मेरे पास घर नहीं था। इसके लिए मैं बैंगलोर शिफ्ट किया दिल्ली से, और जब शिफ्ट करना था तो घर में काफ़ी हलचल हुई क्योंकि सबको मालूम था जी बड़ी कंपनी है। तो इतनी बड़ी कंपनी छोड़कर तुम एक ऐसी कंपनी में जा रहे हो जिसका नाम ही नहीं है, तो ये क्या कर रहे हो? तो घर वाले काफ़ी घबराए हुए थे, पर मेरे अंदर जो कीड़ा था वो मुझे भगा रहा था, उसको मैं छोड़ नहीं पाता था। वो सब छोड़ छाड़ के मैं बैंगलोर आ गया और बैंगलोर में मैंने एम्फेसिस के लिए काम करना शुरू किया। बिल्कुल नए स्क्रैच से, बिल्कुल नए सिरे से कंपनी बनानी शुरू करी। पहले कुछ लोग हायर किए। एक हमने ऑफिस जो लिया वो बहुत ही छोटा, मतलब जी एक ऐसी स्टेज थी जहाँ पर क्रेडिट कार्ड पर प्लेन चार्टर करते थे और यहाँ हमारे आए जहाँ पर ऑफिस नहीं था। ऑफिस लिया जो आप मानेंगे नहीं कि छोटा सा ऑफिस, इंटीरियर्स थे लाल रंग की लकड़ी, मतलब पब लगता था एक। वहाँ से हमने काम शुरू किया और सब ठीक चल रहा था उस दिन तक जब मेरी मदर आई उस ऑफिस में एक बार, तो उन्होंने बोला मुझे इसका ऑफिस देखना है, तो गाड़ी में बैठ के वहाँ आ गई और ऊपर आई रिसेप्शन पर, उन्होंने बोला नीरज खन्ना, तो उनको अंदर ले आए और मैंने उनको दिखाया। अब दिखाना क्या था, छोटा सा ऑफिस था, देखकर वापस चली गई और घर जाके बहुत रोई, बहुत रोई कि इतनी बड़ी कंपनी में इतना पावरफुल था ये, इतनी इज्जत थी इसके पास, ये सब छोड़ के यहाँ आ गया है। या तो इसको निकाल दिया वहाँ से, हमें बता नहीं रहा है, कुछ गलत हो गया था, या तो इसको जी ने निकाल दिया था, या इसके दिमाग में ही कुछ प्रॉब्लम है।
और उन्होंने अपने भाइयों को फ़ोन किया, रिलेटिव्स को फ़ोन किया कि इसको समझाओ क्या कर रहा है ज़िंदगी में। मेरे को लोगों ने फ़ोन किए कि तुम क्या कर रहे हो अपनी ज़िंदगी में। पर जो जुनून था मेरा वो मुझे भगा रहा था और एम्फेसिस में आ, बहुत सक्सेस मिली। मैं बहुत किस्मत वाला रहा, मुझे अच्छे बॉसेस मिले, अच्छे क्लाइंट्स मिले, अच्छे टीम मेंबर्स मिले। पर क्यों मिले? मंत्रा वही था, थिंक लेस do more. अगर आपको दस आइडियाज हैं और आप दस आइडियाज के बारे में बैठकर सोचते रहिए, रोज सोचिए, रोज सोचिए, तो क्या कुछ बड़ा बनेगा? बड़ा क्या, कुछ छोटा भी नहीं बनेगा। उन दस आइडियाज के ऊपर आप काम करिए, उठिए, काम करिए। दस में से पांच तो फेल हो जाएंगे, तीन कुछ मीडियोकर लेवल पर जाएंगे, बहुत सक्सेसफुल नहीं होंगे, दो हो सकता है सक्सेसफुल हो जाएं, हो सकता है कोई भी बहुत सक्सेसफुल ना हो, पर अगले दिन, अगले साल, तीन साल बाद, पांच साल बाद, दस साल बाद अगर आप लगे रहेंगे, अगर आप अपना जुनून नहीं छोड़ेंगे, तो एक ना एक दिन आप सक्सेसफुल हो ही जाएंगे।
अगर आप भी इस वीडियो के एंड तक आ गए हैं तो मेरी तरह आप भी इंस्पायर ज़रूर हुए होंगे। दोस्तों, आपको पता है हम सब बड़े सपने देखते हैं, लेकिन हम में से कुछ ही लोग हैं जो अपने सपने को पूरा कर पाते हैं। और आपने कभी नोटिस किया है जो भी लोग अपने गोल को अचीव कर पाते हैं उनमें एक कॉमन स्किल होती है, वो क्या है? अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स और इंग्लिश बोलने की स्किल। और अब हम भी इस स्किल को मास्टर कर सकते हैं Josh Skills ऐप के साथ। यहाँ पे हमें daily vocabulary, grammar, reading, writing practice के साथ साथ अपने ही जैसे लाखों स्टूडेंट के साथ इंग्लिश में बात करने का भी मौका मिलता है। इससे हम अपनी इंग्लिश की फ्लुएंसी जो है वो इम्प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए आज ही अपने सपने की ओर पहला कदम लेते हैं भारत के number one spoken English learning app Josh Skills के साथ।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।